एक बार फिर से आपको यहाँ पर कटरा लिए चलेंगे। श्री माता वैष्णो देवी की ही यात्रा ने पिछले 11 साल का जो रिकॉर्ड है वो तोड़ दिया है। अब इस साल में आप देखिए करीब पचानवे लाख का आंकड़ा बताया जा रहा है जो देवी के पवित्र दरबार में शीश नवा चुके हैं लोग। और यात्रा जो साल 2012 की अगर बात की जाए तो सबसे ज्यादा आंकड़ा ये बताया जा रहा है। वहीं पिछले साल में आप देखिए पहले दिन ही मां के पवित्र दरबार में जो भगदड़ मची थी उसमें दर्जनों लोगों की मौत हुई और उससे सबक लेते हुए श्री माता वैष्णो देवी श्राइन बोर्ड ने इस साल सुरक्षा सहित अन्य इंतजाम पूरे कर लिए हैं। लेकिन फिलहाल श्राइन बोर्ड के सीईओ अंशुल गर्ग ने बताया है कि इस बार भी नए साल की शुरुआत पर यात्रा का आंकड़ा बढ़ने की आशंका के मद्देनजर कमर कस ली गई है और पिछले साल जैसी आपदा का समय यहां पर आया था वैसा ना आए उसके लिए भी पूरी तरह से इंतजाम कर लिए गए हैं। फिलहाल आपको ये बताते चलें कि वैष्णो देवी के दर्शन करने के लिए जो श्रद्धालु यहां पर पहुंचने वाले हैं उनके लिए श्राइन बोर्ड की तरफ से इंतजाम कर लिए गए हैं। और साथ ही साथ बताया यह भी जाता है कि वैष्णो देवी पांचवा सबसे अमीर मंदिर है। हर साल यहां पर दान पेटी में लगभग का आंकड़ा जो कि 500 करोड़ का बताया गया है वो दान पेटी के अंदर से आ, यहाँ पर आप देखिए किस तरह से देखने को मिलता है। लेकिन फिलहाल आपको ये भी बताते चले कि एक डिटेल जो सामने आई थी उसमें यह भी बताया गया था कि किस तरह से दर्शन के लिए लोग यहाँ पर पहुंचते हैं। लगातार आंकड़ा बढ़ता चला जा रहा है और अब चौरानवे लाख तक अगर आंकड़ा पहुंचा है तो करीबन एक करोड़ होने में इसे समय नहीं लगेगा। लेकिन फिलहाल इस साल की शुरुआत से आज दिसंबर तक की अगर बात करें तो चौरानवे लाख आंकड़ा बताया गया था, लेकिन फिलहाल आपने देखा कि पचानवे लाख की अब बात हो गई है। तो अब आप ये समझिए कि श्रद्धालुओं का आंकड़ा लगातार बढ़ता चला जा रहा है। उसके साथ साथ आप देखिए श्री माता वैष्णो देवी के दर्शनों के लिए किस तरह से यहाँ पर जो लोग श्रद्धालु पहुंचेंगे उनके लिए क्या कुछ सुविधाएं हैं, क्या कुछ कहना है सीईओ का, वो जरा देख लीजिए।
है कि इस साल जो यात्रा का आंकड़ा है वो चौरानवे लाख जो है आज की डेट में क्रॉस कर चुका है। चौरानवे लाख पैंतीस हज़ार के आसपास का आंकड़ा है इस साल कैलेंडर ईयर का। और जो डेटा के हिसाब से सन 2012 के बाद से ये हाईएस्ट एवर यात्रा फिगर्स हैं। और पिछले साल की तादाद से देखा जाए तो पिछले साल से अब तक तकरीबन तीन लाख ज़्यादा यात्री माँ वैष्णो देवी के दर्शनों के लिए आ चुके हैं। और हमारी जो पूरी ड्रिल थी नए साल की, उसको हमने पूरे तीन दिन टेस्ट किया और वही जो ड्रिल है हमारी कल शाम से दोबारा लागू होगी, क्योंकि वीकेंड पर हम हर बार उम्मीद करते हैं कि खास करके इन छुट्टियों के दिनों में यात्रियों की संख्या में इजाफा होगा। तो सीनियर ऑफिसर्स भी एडिशनल जो हैं वो डिप्लॉय कर दिए गए हैं और बीट सिस्टम हमारा भवन पर एक्टिव रहेगा कल शाम से। और छः बीट्स के अंदर जो है भवन के जो पूरे ट्रैक को डिवाइड किया गया है, जिसके अंदर बोर्ड के भी सीनियर ऑफिसर्स रहेंगे और सिक्योरिटी फोर्सेस के भी।
मॉनिटरिंग के लिए दो ज्वाइंट कंट्रोल रूम्स की स्थापना की गई है, एक भवन पे रहेगा, एक कटरा में रहेगा, जिसके अंदर हमारे जितने भी कटरा से लेकर भवन तक तकरीबन साढ़े छः सौ सीसीटीवी कैमराज हैं, उनकी मॉनिटरिंग रहेगी 24 फोर आवर सेवन बेसिस पे। साथ ही साथ आरएफआईडी यात्रा कार्ड, जो कि एक मैंडेटरी रिक्वायरमेंट है बोर्ड की पिछले एक साल से, जितने भी श्रद्धालु दर्शनों के लिए प्रस्थान करते हैं, आरएफआईडी कार्ड के अंदर भी एक थर्टी फर्स्ट दिसंबर खासकर के लिए एक स्पेशल स्टिकर जो है बोर्ड की तरफ से रहेगा, ताकि हम स्ट्रिक्टली मॉनिटर कर सकें एक एक यात्री को जो इकतीस दिसंबर को रजिस्टर होकर अपनी यात्रा प्रारंभ करता है। होल्डिंग एरियाज की अगर बात करें तो बाणगंगा सेक्टर से शुरू होते हुए अर्धकुंवारी, सांझी छत, फिर ऊपर भवन पे पार्वती भवन, मनोकामना भवन, इन चार जगहों पे हमारे डेडिकेटेड होल्डिंग एरियाज रहेंगे, जिनके अंदर हमारे सीनियर ऑफिसर्स इंचार्ज रहेंगे। उसके अलावा भवन पे मॉनिटरिंग के लिए इंडिविजुअली एसडीएम साहब की सुपरविजन में एक डेडिकेटेड टीम रहेगी जो इस सारे यात्रा मैनेजमेंट को रेगुलेट करेगी। हमारी यात्रियों से ये अनुरोध श्री माता वैष्णो देवी श्राइन बोर्ड से हमेशा है कि जितने भी हमारी इंस्ट्रक्शंस हैं, चाहे वो हमारी वेबसाइट पे हो, चाहे वो यात्रा कार्ड पे जो मेंशन्ड हैं, उनका वो ज़रूर पालन करें। हमारी जो नफरी, हमारी जो टीम्स डिप्लॉयड हैं ट्रैक पे, वो आपकी सहूलियात के लिए हैं और आपके लिए वो हर हर वक्त अवेलेबल रहेंगी। कोई भी मदद और कोई भी आपको हेल्प बोर्ड की तरफ से चाहिए। एडिशनली जिन लोगों ने एडवांस्ड ऑनलाइन बुकिंग्स करवाई हैं, उनके लिए भी मेरा, उनसे भी मेरा ये अनुरोध रहेगा, क्योंकि रोपवे में भी ऑनलाइन फैसिलिटी हाल ही में एक्टिवेट हुई है और उसकी भी संख्या अच्छी है।